हिनाटा की हालत Rimuru से देखी नहीं जा रही थी, इसलिए Rimuru रिकवरी पोशंस यूज़ करता है, मगर ना तो पोशंस काम आए और ना ही रिकवरी मैजिक। फिर Rimuru फटाक से हिनाटा के साथियों से कहता है कि कोई जल्दी आकर होली मैजिक का यूज़ करो, मगर वो लोग वहाँ दौड़कर पहुँच पाते उससे पहले कोई उन्हें बाइंडिंग मैजिक से रोक लेता है। और फिर नेक्स्ट पैनल में हम देखते हैं कि Seven luminaries demon lord Rimuru के सामने खुद को रिवील करते हैं, ये कहकर कि हिनाटा साकागुची ने हमारे दिए हुए ऑर्डर्स का उल्लंघन किया है और इसलिए हम यहाँ उसे सज़ा देने के लिए आए हैं। दोस्तों हम आगे बढ़े उससे पहले मैं बता दूं कि स्लाइम के एक्सप्लेनेशन का ग्यारहवां पार्ट है। अगर आपने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे लिंक दे रखी हैं, तुम लोग जाकर देख सकते हो। अब चलते हैं हम अपने वीडियो की तरफ, तो चलो यार शुरू करते हैं। दोस्तों सेवन लुमिनारीज के किए गए हमले से एक बहुत बड़ा धमाका होता है, मगर डियाब्लो के बनाए गए बैरियर से सारे लोग बच जाते हैं। ये देखने के बाद तो उन सारे रिपोर्टर्स को तो भरोसा ही नहीं हुआ कि उन पर यह हमला सेवन लुमिनारीज ने किया, क्योंकि सिविलियंस के लिए सेवन लुमिनारीज किसी हीरो से कम नहीं है, मगर भला हो डियाब्लो के बैरियर का जिसकी वजह से वो लोग बच पाए। फिर रिपोर्टर्स कहते हैं कि कोई भी डीमन यूं ही फालतू में किसी की जान नहीं बचाता, बदले में ज़रूर इस डीमन को कुछ चाहिए। डियाब्लो कहता है कि मैं यहाँ सिर्फ अपनी बेगुनाही को साबित करने के लिए आया हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ जो कुछ भी होगा वो सब तुम लोग बढ़ा चढ़ा कर पूरी दुनिया को बताओ और इसके बदले में मैं तुम सबकी हिफाजत करूँगा। और ये सुनकर सारे रिपोर्टर्स खुश हो गए और डियाब्लो पर भरोसा करके कहते हैं कि तुम जैसा कहोगे हम वैसा ही करेंगे। बट डियाब्लो फुल फिक्सेटेड है किंग एडवर्ड पर, और डियाब्लो का ये लुक देखकर वो बूढ़ा राजा ऑलमोस्ट पैंट में हक दिया था। डियाब्लो कहता है कि तुम्हें बचाकर किसी को भी कुछ फ़ायदा नहीं होगा। और फिर राजा ने Rimuru के बारे में जो कुछ भी कहा था वो याद दिलाते हुए कहता है कि मैं तो तुझे बिल्कुल भी नहीं बचाऊंगा। बट अब जो कि उस राजा की पहले से फटी पड़ी है तो वो घुटनों के बल गिरकर डियाब्लो को मनाने की कोशिश करता है। राजा उसे वो जो चाहे वो देने के लिए तैयार है, यहाँ तक कि इस देश का राज सिंहासन भी। बदले में वो कहता है कि बस मुझे बचा लो। और अब क्योंकि मौका सही था तो डियाब्लो उसकी जान बचाने के बदले उसकी राजगद्दी मांग लेता है चैंपियन योम के लिए, जैसे कि Rimuru ने प्लान किया हुआ था। और फिर बिना वक्त गवाए वो बूढ़ा राजा पब्लिकली अनाउंस कर देता है कि चैंपियन योम अब उसका सक्सेसर होगा। और राजा चाहता है कि ये खबर भी रिपोर्टर्स द्वारा उनके आर्टिकल्स में लिखी जाए और पूरी दुनिया को ये बात पता चल जाए। बस ये सारा ड्रामा खत्म होते ही डियाब्लो बढ़ता है सेवन लुमिनारीज की तरफ। वाइल डियाब्लो जब राजा के ड्रामे में फंसा हुआ था तब सेवन लुमिनारीज स्पेशली डियाब्लो के लिए होली सर्कल प्रिपेयर कर रहे थे, मगर वो लोग कुछ कर पाए उससे पहले डियाब्लो उन्हें अंधकार में धकेल देता है, जहाँ पर उनकी मैजिकल पावर्स काम में नहीं आती। बेसिकली डियाब्लो ने उन्हें एक ऐसी दुनिया में भेज दिया है जिसकी रचना उसने खुद ने की है और यहाँ अंधकार के सिवा और कुछ भी नहीं है। तो वो लोग वहाँ से एटलीस्ट इस जन्म में तो बाहर बिल्कुल भी नहीं आने वाले। जिसके बाद अब डियाब्लो का काम यहाँ पर समाप्त होता है। फिर नेक्स्ट पैनल से हमें पता चलता है कि एक्चुअल में Rimuru का मैसेज क्या था।
मैं हूँ Rimuru Tempest, जूरा टेम्पेस्ट फेडरेशन का लीडर। हिनाटा, जब हम लास्ट टाइम मिले थे तब तुमने मेरी बात सुने बगैर सीधे मुझ पर हमला कर दिया था, मगर मैं उस बात को लेकर तुमसे नाराज़ नहीं हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि यही होली चर्च की टीचिंग्स है। होली सेंट चर्च ने हमेशा से ही अपने सब्जेक्ट्स को मॉन्स्टर से नफरत करना सिखाया है, मगर हम इसका हल निकाल सकते हैं। एक ऐसा मंच बनाकर जहाँ रुबेरियस और टेम्पस दोनों ही आमने सामने आए और शांति से मिलकर चर्चा करें, जिससे दोनों को मौका मिलेगा अपनी बात को सामने रखने का। और मैं भी तो शिजू के बारे में तुमसे बहुत कुछ बात करना चाहता हूँ और हो सके तो रुबेरियस के साथ डिप्लोमेटिक संबंध भी स्थापित करना चाहता हूँ। बट अगर तुम्हें ये सब भी मंजूर नहीं है तो मेरे पास एक और रास्ता है। हम अपने बीच की कड़वाहट को एक ड्यूल के साथ ख़त्म कर सकते हैं। मैं नहीं चाहता कि हम इसमें दूसरों को भी इन्वॉल्व करें, क्योंकि फिर तब वो ड्यूल नहीं बल्कि एक जंग कहलाएगी। तो इसलिए हिनाटा, अगर तुम चाहो तो हम लड़ेंगे, सिर्फ तुम और मैं। मगर फिर भी मैं ये चाहता हूँ कि हम शांतिपूर्ण तरीके से काम लें, तो इसके बारे में विचार ज़रूर करना। मैं तुम्हारे जवाब का इंतज़ार करूँगा। दोस्तों, Rimuru के मैसेज से ये तो क्लियरली साबित होता है कि ये मैसेज हिनाटा तक पहुंचने से पहले ही बदल दिया गया था और इसके पीछे सेवन लुमिनारीज के अलावा कोई हो भी नहीं सकता। फिर तब हमें पता चलता है कि रफ़ाइल ने हिनाटा की जान बचाने के लिए एक टेम्पररी दिल बनाया, जैसा Rimuru ने किया था म्यूरिन के साथ Demon lord बनने से पहले। यहाँ पर देखो, पर्सनली मुझे सेवन लुमिनारीज की फिक्र नहीं है, क्योंकि डियाब्लो की लड़ाई को देखकर कम से कम हमें इतना तो आइडिया आ जाना चाहिए कि ताकत में ये लोग Demon lord Rimuru के सामने कहीं पर भी नहीं टिक सकते। बट मुझे यहाँ फिक्र है हिनाटा की, क्योंकि हिनाटा की स्किल्स उसकी खुद की जान बचाने से रोक रही हैं। तो ऐसे में हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है अगर हमें हिनाटा को बचाना है तो। लुमिनारिस की हिनाटा को सज़ा देने वाली बात सुनकर लेनर्ड गुस्से में आकर सेवन लुमिनारिस की पोल खोलना शुरू करता है। लेनर्ड कहता है कि आप लोगों ने मुझे अप्रोच इसलिए किया था क्योंकि आप लोग शुरू से ही हिनाटा को अपने रास्ते से हटाना चाहते थे। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप रुबेरियस के हीरोज़ कहलाते हैं या विलन, अगर ये बात सच है तो मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगा। बस ये बोलते ही पीछे से गार्ड ने उस पर हमला कर दिया। पहले तो मुझे ये लगा कि गार्ड को सेवन लुमिनारीज पर भरोसा है इसलिए उसने ऐसा किया, मगर अगले ही पैनल में रफ़ाइल के द्वारा हमें पता लगता है कि वो कोई मामूली नाइट नहीं है, वो खुद सेवन लुमिनारीज में से एक है जिसने गार्ड की जगह ली हुई थी और ये वही है जिसने हिनाटा पर जानलेवा हमला किया था। मगर फिर उसी वक्त Rimuru को डियाब्लो का कॉल आता है। अब देखो, ये बात तब की है जब डियाब्लो ने फाइटिंग स्टार्ट भी नहीं की थी। डियाब्लो कहता है कि वो सेवन लुमिनारीज ही हैं जिसने आर्च बिशप रेहिम को मारा है और उस ग्रुप के तीन सदस्य इस वक्त मेरे सामने खड़े हैं। डियाब्लो सजेस्ट करता है कि इनको जिंदा छोड़ना गलत होगा क्योंकि हो सकता है कि ये लोग आगे चलकर जूरा टेम्पस के लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत साबित हो। Rimuru पूछता है कि क्या हमारे पास इस बात के प्रॉपर एविडेंस हैं जिससे कि साबित हो सके कि इन्हीं लोगों ने रहीम का कत्ल किया है।
जवाब में डियाब्लो कहता है कि हाँ, यहाँ पर ढेरों आई विटनेसेस हैं जो इस बात की पुष्टि कर सकते हैं। यह सुनते ही Rimuru डियाब्लो को खुली परमिशन दे देता है उन्हें ठिकाने लगाने की। डियाब्लो का कॉल बिल्कुल ही सही समय पर आया था, जिससे अब होगा ये कि Rimuru Seven लुमिनारीज के खिलाफ नेसेसरी एक्शंस ले सकता है। फिर वो तुरंत ही बेनीमारू और सोहे को ऑर्डर्स देकर कहता है कि तुम दोनों शियोन का साथ दो और इन तीनों को जिंदा पकड़ लो, बट अगर ये लोग विरोध करें तो तुम लोग जो चाहे वो एक्शंस ले सकते हो। ये सुनकर Seven लुमिनारीज Rimuru को जंग की धमकी देते हैं ताकि वो Rimuru को उनकी स्टैंडिंग्स और उनकी अथॉरिटीज़ का एहसास दिला सके। और ये बात हमारे लिए भी समझनी मुश्किल नहीं होनी चाहिए कि नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में Seven लुमिनारीज पर हमला करना मतलब रूबेरीज के साथ सीधी जंग। मगर जैसा कि हम सब जानते हैं कि ये नॉर्मल सिचुएशन नहीं है, जिससे Rimuru को पूरी आज़ादी मिल जाती है अपनी मनमानी करने की। जब Rimuru ने सबके सामने आर्च बिशप वाला भांडा फोड़ा तब वो लोग खुद ही उगल देते हैं कि हम तो तुम सबको शुरू से ही ख़त्म करने की फिराक में थे। और ये बात वहाँ खड़े रुबेरियस के लोग भी सुन लेते हैं, जिसके बाद Seven लुमिनारीज डायरेक्टली Rimuru पर हमला कर देते हैं, जो इस वक्त हिनाटा को अपनी बाहों में लेकर बैठा हुआ था। जिसके बाद रफाइल सरप्राइजिंगली बिलज़बब का यूज़ करके उनके अटैक को रोक देती है। Rimuru हैरान था क्योंकि हिनाटा की फाइट के दौरान उसी ने कहा था कि उसे बिलज़बब की कुर्बानी देनी पड़ी हिनाटा के अटैक को रोकने के लिए, मगर रफाइल फिलहाल के लिए सिर्फ इतना बताकर चुप हो गई कि उसने बहुत कन्वीनियंटली इस स्किल की पहले से ही एक बैकअप कॉपी बनाकर रखी हुई थी। मगर यह काफ़ी नहीं था तो साथ में दूसरा Seven लुमिनारी वाला भी हमला कर देता है, जिसके जवाब के रूप में राफेल अपनी अल्टीमेट स्किल यूरियल का यूज़ करती है, जो है एब्सोल्यूट डिफेंस, जिससे Seven लुमिनारीज द्वारा बनाई गई सारी बाइंडिंग्स टूट जाती हैं। और ये देखकर Seven लुमिनारियों की हवा टाइट हो गई, क्योंकि ऐसा उनके साथ उनकी ज़िंदगी में पहली बार हुआ था। उन्हें भरोसा ही नहीं हो रहा था, वो सारे पगला गए थे। वो लोग फिर एक बार धमकी देते हैं, मगर इस बार लुमिनस की, ये कहकर कि अगर उन्हें कुछ भी हुआ तो गॉड लुमिनस की आग उन्हें जलाकर खाक कर देगी। और बिलीव मी, इतना सारा कुछ बोलकर भी वो लोग भागने की फिराक में थे, मगर Rimuru और बाकी सब लोग उन्हें रोकने की कोशिश भी करते उससे पहले वहाँ पीछे की तरफ अचानक से एक दरवाज़ा खुलता है, जिसमें से होली एम्परर लुइस वैलेंटाइन और लेडी लुमिनस स्वयं प्रकट होती हैं और उनके लोगों द्वारा निर्माण की गई परिस्थितियों की वजह से वो Rimuru से माफ़ी मांगती है। तो दोस्तों इसी के साथ ये चैप्टर और हमारा वीडियो यहीं ख़त्म होता है। पर दोस्तों अब जैसा कि हम लोग जानते हैं कि स्लाइम का सीज़न थ्री ठीक पिछली बार की तरह इस बार भी 24 एपिसोड्स का होगा, तो इसके मोस्ट लाइकली चांसेस हैं कि इस बार भी ये सीज़न 12-12 एपिसोड्स के दो कोर्स में डिवाइड किया जाएगा। और मुझे ये बताते हुए बेहद गर्व महसूस हो रहा है कि anime के कंपैरिजन में मोस्ट लाइकली नेक्स्ट दो वीक में ही हम anime के पहले बारह एपिसोड्स ख़त्म कर देंगे। तो इसके चांसेस हैं कि हमारे पास उस दौरान बीच में अच्छा खासा वक्त होगा। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप सब तब तक कमेंट करके बताएं कि उस दौरान क्या मैं इसी एक्सप्लेनेशन को कंटिन्यू करूँ या फिर कोई नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन सीरीज़ चालू करूँ, क्योंकि भाई आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत मायने रखते हैं। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कर देना, चलेगा। मैं मिलूंगा अब आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।
I play Ruby cause she hoeing. Mr. Brownie birds, I'm flowing. You could drain my money growing. Give me brain war total soaking. Squirtle squad, my boys in the ocean. Give me pussy and rubby with lotion. We evolved and it caused a commotion. Hit the plug with them hyper potions.
Some hyper potion. Yeah, yeah, yeah. Johnny Grove, I'll hit you with a leaf.